तो हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग खूब अच्छे होंगे और साथ ही साथ हेल्दी भी होंगे, क्योंकि जब आप पढ़ाई करते हैं तो आपका मन और साथ ही साथ आपका जब शरीर, आपका बॉडी साथ देता है, हेल्दी रहता है, तो आप और अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। चलिए तो आज के हम अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग क्या देखने वाले हैं? आज की इस वीडियो में हम लोग वही डेफिनेट इंटीग्रल के पोर्शन को ही सॉल्व करेंगे, उसके डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। क्यों हम इतना जोर रहे जोर दे रहे हैं डेफिनेट इंटीग्रल पे? क्योंकि जब आप जेईई मेंस का पेपर देखते हैं जो पिछले इकतालीस सालों से आ रहा है, तो इस जेईई मेंस के पेपर में आपने ये गौर किया होगा कि more than fifty percent, more than fifty percent जो क्वेश्चन रहते हैं वो कैलकुलस से आते हैं। अब ये जो कैलकुलस होता है वो होता है दो तरह का, एक होता है आपका इंटीग्रल कैलकुलस और दूसरा होता है डिफरेंशियल कैलकुलस। तो इंटीग्रल कैलकुलस में ही हम लोग डेफिनेट इंटीग्रल और इनडेफिनेट इंटीग्रल को सॉल्व करते हैं। तो इस वजह से आपको इस डेफिनेट इंटीग्रल और डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन जो इंटीग्रेशन है उसको समझना, उनके क्वेश्चंस को सॉल्व करना बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। समझ में आया? तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और आज हम एक और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो, तो यहाँ पे देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है limit zero to pi by two one divide by two cos x plus four sine x. तो जैसा कि आपको यहाँ पे समझ आ रहा होगा कि ये हमारे पास जो इंटीग्रेशन है वो ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस का है। अब इस ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस में हम किस तरह के क्वेश्चन, किस तरह से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, इंटीग्रेशन को सॉल्व करते हैं। तो जब भी हम ट्रिग्नोमेट्री में फंक्शंस, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस की बात करेंगे तो वहां पर हम उनके फॉर्मूले पे बात करेंगे, ठीक है। हम कौन कौन सा फॉर्मूला, क्या क्या फॉर्मूला हम अप्लाई करें जिससे हमारा ये जो इंटीग्रेशन है वो सॉल्व हो जाए। समझ में आ रहा है? तो जब भी आप ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस को देखेंगे तो उसमें हम लोग फॉर्मूला अप्लाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए इसको बनाते हैं हम लोग। तो इसको हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, आई पुट कर लेते हैं। तो लेट आई इक्वल, इस पूरे इंटीग्रल को हमने आई पुट कर लिया, zero to pi by two one divide by two cos x plus four sine x, ठीक है, और इंटू डी एक्स। इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब नेक्स्ट हम जानते हैं कि जब हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है तब इस ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में हम लोग फॉर्मूले को अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे दिख रहा है आपको cos x और यहाँ पे दिख रहा है sin x, ठीक है। अब अगर मैं इन दोनों, इसमें cos x में और sin x में एक ही टर्म पे ले आऊं, एक ही टर्म को ले आऊं, कैसे ले आ सकता हूं? ऐसा हम, हमें कुछ पता है क्या कि cos x का tan में फॉर्मूला होता है क्या? इस cos x का tan में फॉर्मूला होता है क्या? और sin x का भी tan में फॉर्मूला होता है क्या? अरे भाई समझ में आ रहा है क्या मैं बोलना चाह रहा हूं? मैं ये बोलना चाहता हूं कि हमारे पास में cos x का tan के फॉर्म में हमारे पास फॉर्मूला है क्या? बिल्कुल है। कौन सा फॉर्मूला है? ये होता है one minus tan square x by two divide by one plus Tan square x by two. ये होता है क्या? ऐसा कुछ आपने पहले अपनी लोअर क्लासों में ऐसा कुछ देखा है क्या? कभी इसका यूज़ किया है क्या? अगर यूज़ किया है तो हाँ, ये ऐसा हमें, हम बोल सकते हैं कि ये जो cos x है इसकी value one minus tan square x by two divide by one plus tan square x by two होगी। क्लियर होगी बात? और उसके बाद हम ये भी जानते हैं कि sin x का भी हमारे पास में tan के फॉर्मूले में हमारे पास फॉर्मूला है। क्या होता है? ये होता है हमारे पास two tan x by two divide by one plus tan square x by two. तो ये दो फॉर्मूले हम लोग यहाँ पर यूज करने वाले हैं इसको सॉल्व करने के लिए। समझ में आया? समझ में आई क्या बात? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, cos x की जगह one minus tan square x by two divide by one plus tan square x by two put करेंगे और sin x की जगह two tan x by two divide by one plus tan square x by two put करेंगे। आराम से ध्यान से देखते जाइएगा, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ चुका है। ठीक है, one divide by two, cos x की जगह हम क्या पुट करेंगे, one minus tan square x by two divide by one plus tan square x by two. Clear कर दिया इतना? प्लस आगे बढ़ते हैं फोर, इसको बढ़ा देते हैं फोर। अब sin x की जगह हमने क्या पुट करना है, two tan x by two divide by one plus tan square x by two. इतनी चीज़ें हमने पुट कर दी, कर दी क्या इतनी चीज़ें पुट कर दिया इतना? चलिए अब उसके बाद आगे इसको सॉल्व करते हैं, जीरो से पाई बाई टू। अब यहाँ पे एलसीएम एलसीएम ले लो, तो एलसीएम कितना आएगा, one plus tan square x by two यहाँ पर भी है, one plus tan square x by two यहाँ पर भी है, तो एलसीएम हमारा कितना आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा हमारे पास में, ये है ना वन डिवाइड में चल रहा है ना, वन डिवाइड बाई, यहाँ पे एलसीएम लिए तो one plus one plus tan square x by two, यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा हमारे पास two one minus tan square x by two plus four two tan x by two और इंटू डी एक्स। इतनी चीज़ आएगी। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, ऐसा कोई बताएगा नहीं। ठीक है, स्टेप बाय आप हम इसको स्टेप बाय स्टेप सॉल्व कर रहे हैं। कलर चेंज कर देते हैं, वाइट ले लेते हैं। ठीक है, अब उसके बाद ये जो one plus tan square x by two है वो यहाँ पे आ जाएगा, ऊपर में चला जाएगा, तो क्या वैल्यू हो जाएगी, जीरो से पाई बाई टू, ऊपर में आ गया, ये जो one plus tan square x by two है वो ऊपर चला गया, तो ये बना one plus Tan square x by two divide by, यहाँ पर हम ब्रैकेट के अंदर में मल्टीप्लाई कर देंगे टू का, तो टू माइनस ये क्या हो जाएगा two tan square x by two plus ये कितना हो जाएगा eight tan x by two और इंटू हो जाएगा हमारा डी एक्स। इसमें कोई दिक्कत आ रही है क्या? One plus tan square x by two यहाँ पे एलसीएम आया था, इसको ऊपर ले गए तो ये one plus tan square x by two बन गया और नीचे में हमने क्या कर दिया, ब्रैकेट के अंदर में जो भी कांस्टेंट थे उनको मल्टीप्लाई कर दिया। इतनी बात समझ में आई, इतना बन गया हमारे पास। अब इतना बन गया, हम जानते हैं one plus tan square x by two ये क्या होता है, sec square x by two होता है। One plus tan square theta, one plus tan square theta क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा होता है। वैसे ही one plus tan square theta by two कितना हो जाएगा, sec square theta by two हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ठीक है, तो लिख देते हैं, ये हो गया हमारे पास जीरो से पाई बाई टू। ये वन प्लस टेन स्क्वायर जो एक्स बाई टू है, इसको हम लिख सकते हैं क्या, sec square x by two divide by two minus में two tan square x by two plus eight tan x by two और इंटू डी एक्स। ये बात समझ में आई कि आपको इतनी चीजें समझ में आई? अब उसके बाद हम क्या करें, उसके बाद अगर मैं ध्यान से देखो कि अगर मैं tan x by two, हम tan x by two को क्या ले लेते हैं, पुट कर देते हैं t, मतलब सब्सटीट्यूशन मेथड यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। अगर मैं इस tan x by two की जगह पुट कर देता हूँ t, सब्सटीट्यूशन मेथड अप्लाई करते हैं, तो हम यहाँ पे देखेंगे उसके तुरंत बाद जब हम उसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, sec square tan x by two का जो डिफरेंशिएशन होगा क्या होगा, पहले tan का होगा तो tan का क्या हो जाएगा, sec square x by two होगा, और फिर x बाई टू का हो गया क्या हो जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा। तो sec square x by two into d x, इसकी जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, डी टी पुट कर सकते हैं। समझ में आ रहा है? जब इसकी जगह हम dt पुट कर देंगे, यही रफ में हम बात कर रहे हैं ना, इसकी जगह किसकी जगह sec square x by two into d x की जगह जब हमने dt पुट कर दिया और जहां जहां भी tan x by two होगा वहां पर हमने t पुट कर दिया, हमने लिमिट चेंज कर दी, तो उसके बाद ये जो हमारा फंक्शन था वो x में फंक्शन था, मतलब जो इंटीग्रेशन हो रहा था वो x में हो रहा था, उसके तुरंत बाद वो किस में होने लगेगा, t के फॉर्म में होने लगेगा। तो हम क्या कर सकते हैं, इसको सॉल्व कर सकते हैं, सिंप्लीफाई कर सकते हैं कि नहीं। चलिए, तो हमें वही चीज करना है। हम यहाँ पर ये जो tan x by two है, इस tan x by two को हम t पुट करके इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो नेक्स्ट स्लाइड में हम क्या करते हैं, यहाँ पर पुट करेंगे और अप्लाई करेंगे कॉन्स्टिट्यू सॉरी इसमें हम क्या अप्लाई करेंगे, सब्सटीट्यूशन मेथड अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो हमने क्या किया, हमने यहाँ पर पुट किया।
Tan x by two को टी के equal. Tan x by two को हमने क्या ले लिया, टी ले लिया। अब जैसे ही हम यहाँ पे tan x by two को टी के इक्वल लेंगे, उसके तुरंत बाद हम सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, उसका डिफरेंशिएशन करेंगे। दोनों साइड में हम डिफरेंशिएशन करेंगे। पहले साइड में हमारे पास में है tan x by two, तो हम इसका x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करेंगे। तो बताइए क्या वैल्यू आएगी, tan x by two का डिफरेंशिएशन क्या होगा, सबसे पहले tan x by two का होगा तो ये बन जाएगा sec square x by two, क्या बन जाएगा, sec square x by two. उसके बाद बनेगा किसका, x by two का जो डिफरेंशिएशन होगा उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, x by two का जो डिफरेंशिएशन होगा वो हो जाएगा वन बाई टू, और बचेगा लास्ट में x, और x का जो डिफरेंशिएशन है वो dx हो जाएगा। x का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, dx। ऐसे ही जब हम t में डिफरेंशिएशन की बात करेंगे तो उसकी वैल्यू हो जाएगी dt के इक्वल। समझ में आया? तो ये हमारे पास में tan x by two equals to t put करने के बाद हम जब इसका डिफरेंशिएशन किए तो value I sec square x by two into one by two into d x equals to d t. इतनी बात क्लियर हो गई। अब उसके बाद हमने क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम लिमिट को भी चेंज करेंगे, क्योंकि वो लिमिट जो है वो x की लिमिट है और हमें अब यहाँ पर t की लिमिट चाहिए। तो हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे देखो ये लिमिट जो है जीरो से पाई बाई टू वो x की लिमिट है। हमें क्या करना है, अब हमें t की लिमिट पुट करना है। तो जब x इक्वल्स टू क्या रहेगा, लोअर लिमिट हमारे पास जीरो है, तो जब x की वैल्यू जीरो थी तब t की वैल्यू क्या होगी, और जब x की वैल्यू पाई बाई टू थी तब t की वैल्यू क्या होगी, वो हम लोग यहाँ पर निकाल देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखेंगे कि जब x की वैल्यू जीरो थी तब बताइए t की वैल्यू क्या होगी। तो जैसे ही यहाँ पर मैं x की वैल्यू जीरो पुट करता हूँ तो क्या बन जाएगा, tan zero by two, और tan zero by two क्या होता है, tan zero होता है, और tan zero की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो के इक्वल हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं अपर लिमिट की। जब x की वैल्यू पाई बाई टू थी तब t की वैल्यू क्या होगी उसको बताइए। तो यहाँ पर जब मैं पाई बाई टू पुट करूंगा तो ये क्या बन जाएगा, पाई बाई फोर बन जाएगा, और हम जानते हैं कि tan pi by four जो होता है वो उसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। इसका मतलब क्या है, क्या आया कि t की वैल्यू वन हो गई। तो t की लोअर वैल्यू जीरो है और t की अपर वैल्यू कितनी बन गई, वन बन गई। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर अब वैल्यूज को पुट कर देते हैं। हमारी जो लिमिट आ गई वो जीरो से वन आ गई, जीरो से वन आ गई। Sec square x by two into one by two into d x equals to d t है। ठीक है, तो यहाँ से देखिए हम क्या लिख सकते हैं, sec square x by two into d x, sec square x by two into d x की जगह हम क्या लिख सकते हैं, sec square x by two into d x की जगह हम क्या लिख सकते हैं, टू डी टी लिख सकते हैं। टू डी टी पुट कर सकते हैं क्या, बिल्कुल पुट कर सकते हैं। ये टू यहाँ पे आ जाएगा तो टू डी टी बन जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं।
उसके बाद two minus two tan square x by two, ये जो हमारे पास tan square x by two है, जब हम यहाँ पे टेन एक्स बाई टू की जगह हम पुट कर लिए हैं टी को, तो ये क्या बन जाएगा, two minus two t square plus eight t बन जाएगा। इतना ही बन जाएगा। क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा हमारे पास में two minus two t square, two minus two, two minus two t square plus eight t, ऐसा ही कुछ बनेगा। एक बार फिर देख लेते हैं। तो ये बनेगा two minus two tan square, sorry two minus two t square plus eight t बन जाएगा। इतनी बात क्लियर हो गई। ये चीज़ आपको समझ में आया क्या? ठीक है। अब उसके बाद देखिए नीचे डिनोमिनेटर में क्या है, टू सब में कॉमन है, तो टू कॉमन करके ऊपर के न्यूमिनेटर से हम इसको कैंसिल आउट कर देते हैं। तो यहाँ से बनेगा जीरो से वन, ये यहाँ पे दोनों साइड में यहाँ से पूरे से हम लोग टू कॉमन करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी, ये जो ये हमारे पास जो टू कॉमन होगा वो टू यहाँ के टू से क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ पर वैल्यू आएगी d t divide by one minus क्या बनेगा, टी स्क्वायर बनेगा और ये बनेगा प्लस का फोर टी, ये बन गया। अब हमें क्या करना है, one minus t square plus four t को सॉल्व करना है। अब इसको कैसे सॉल्व किया जाए, अब ये क्या बन गया, एक अरिथमेटिक फंक्शन बन गया। ठीक है, हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हमारा क्वेश्चन था, उसको हमने चेंज कर दिया अरिथमेटिक फंक्शन में। अब उसके बाद इसको देखिए ध्यान से, इसमें हमें कैसे करना पड़ेगा, तो देखिए I equal, ये जो टी स्क्वायर दिख रहा है आपको वो माइनस में दिख रहा है, निगेटिव दिख रहा है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले निगेटिव को इस पूरे उसमें से हम निगेटिव क्या ले लेते हैं, कॉमन ले लेते हैं, मतलब माइनस वन कॉमन ले लेते हैं। तो dt का dt ही रहेगा। यहाँ से डिनोमिनेटर में हम लोग क्या कर रहे हैं, माइनस वन को कॉमन कर रहे हैं, तो ये माइनस वन हमारा या फिर माइनस कॉमन कर ले रहे हैं, तो माइनस कॉमन आ गया। तो यहाँ पे अंदर में क्या बचेगा, ब्रैकेट के अंदर में क्या वैल्यू आएगी, ये वाली आपकी टी स्क्वायर, क्योंकि माइनस जो था वो टी स्क्वायर में था, तो जब माइनस कॉमन कर लिए तो ये प्लस बन जाएगा टी स्क्वायर, और बाकी सभी किसमें पॉजिटिव में है तो वो माइनस बन जाएंगे, तो माइनस फोर टी और ये बन जाएगा माइनस वन। ये चीज़ समझ में आई आपको, इसमें कोई डाउट है क्या? ठीक है। अब उसके बाद देखिए, उसके बाद हम इसको अब परफेक्ट स्क्वायर बनाने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर हम क्या बनाने की कोशिश करेंगे, परफेक्ट स्क्वायर बनाने की कुछ कोशिश करेंगे। ठीक है, तो देखिए I equal zero से one d t divide by, ये माइनस तो बाहर में ही है, यहाँ पे देखिएगा हम कुछ प्लस और माइनस करेंगे। कैसे प्लस और माइनस करेंगे, हम क्या बनाना चाहते हैं, यहाँ पे परफेक्ट स्क्वायर बनाना चाहते हैं। तो t square minus four t तो हमारे पास वैसे का वैसा है। ठीक है, अब t square minus four t, अब यहाँ पर क्या परफेक्ट स्क्वायर के लिए यहाँ पे क्या अगर आ जाए तो हमारा यहाँ पे परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो यहाँ पर अगर मैं प्लस फोर कर दूं कर दूं, t square minus four t plus four, ये किसका है? ये तो टी माइनस टू का होल स्क्वायर है कि नहीं? टी माइनस टू का होल स्क्वायर है, यही तो हमें बनाना था। तो जब मैं प्लस फोर किया हूँ तो माइनस फोर भी करना पड़ेगा, क्योंकि इसको बैलेंस करना है, तो प्लस फोर किए हैं तो माइनस फोर भी करना पड़ेगा, और माइनस वन हमारे पास पहले से है, तो इतनी वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। ये चीज़ क्लियर हो गया, इसमें समझ में आया। हमारे पास t square minus four t था, इसे हमें परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए प्लस फोर करना पड़ा। जैसे ही हमने प्लस फोर किया तो माइनस फोर भी करना पड़ेगा, और ये माइनस वन पहले से है तो इसको हम माइनस वन लिख देंगे। इतनी बात क्लियर हो गई। आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं। तो I equal में देखते जाइएगा, जीरो से one d t divide by, ये माइनस बाहर में ही रहेगा। अब ये इसको ध्यान से देखिए, ये हमारे पास क्या बन गया, इसको हम ध्यान से जब देखेंगे, इसको जब हम ध्यान से देखेंगे तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, t square minus four t plus four, मतलब ये बन गया हमारे पास में क्या, टी माइनस टू का होल स्क्वायर। क्या बन जाएगा, टी माइनस टू का होल स्क्वायर बन जाएगा। क्या बन जाएगा ये, टी माइनस टू का होल स्क्वायर बन जाएगा। बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? ये हमारे पास बन गया टी माइनस टू का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे वैल्यू क्या आएगी, माइनस फोर माइनस वन कितना आ जाएगा, माइनस फाइव आ जाएगा। इतनी बात समझ में आई, ये चीज़ आ गया, ठीक है। अब उसके बाद माइनस को हम अंदर में मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या वैल्यू आएगी, ये हो जाएगा जीरो से वन, ये बन जाएगा हमारे पास डी टी। ये माइनस का अंदर में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टी माइनस टू का होल स्क्वायर माइनस में आ जाएगा और जो माइनस फाइव था वो प्लस फाइव बन जाएगा। तो ये हो जाएगा प्लस फाइव और ये माइनस में क्या बनेगा, t minus two whole square बन जाएगा। अब इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। इसमें कोई डाउट है क्या? अगर कोई डाउट होगा तो आप बिल्कुल बताइएगा हमें, है ना। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर हम इसको कुछ इस तरह से लिखने की कोशिश करेंगे कि ये जो हमारे पास फाइव है, इस फाइव को मैं क्या लिखने की कोशिश करूंगा, ध्यान से देखेंगे। इस फाइव को क्या मैं रूट फाइव का स्क्वायर लिख सकता हूँ? इस फाइव को क्या मैं रूट फाइव का स्क्वायर लिख सकता हूँ? जी हाँ, इसको आप लिख सकते हैं। माइनस में t minus two whole square बन गया। जब इतना कुछ हमारे पास बन गया तब हमारे दिमाग में, अब यहाँ पर हमारा दिमाग चलना चाहिए और दिमाग जैसे ही चलेगा तो आपको यहाँ पर एक इंटीग्रेशन का फॉर्मूला नजर आएगा। हमारे पास यहाँ पर एक इंटीग्रेशन का फॉर्मूला नजर आना चाहिए कि वन डिवाइड बाई अगर a square minus x square है, क्या है, वन डिवाइड बाई अगर a square minus x square है, ए यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है और एक्स तो हमारा टी माइनस टू है, ठीक है। तो वन डिवाइड बाई अगर a square minus x square होता है तो क्या इसके लिए हमारे पास डायरेक्ट इंटीग्रेशन का फॉर्मूला है? जी हाँ, हमारे पास इसके लिए डायरेक्ट इंटीग्रेशन का फॉर्मूला है और वो फॉर्मूला क्या होता है मैं यहाँ पर लिख देता हूँ और आपको भी पता होना चाहिए, क्योंकि अगर इसके बाद अगर ये चीज़ आपको पता नहीं है तो आप इसके आगे सॉल्व ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। <clears throat> तो देखिए, अगर हमारे पास इंटीग्रेशन में कुछ ऐसा लिखा हुआ है कि one divide by a square minus x square into d x, तो इसका जो इंटीग्रेशन होता है वो है one divide by two a, one divide by two a log of a plus x divide by a minus x होता है। क्या होता है? Log of a plus x divide by a minus x होता है। तो इसी इसी फॉर्मूले को हम यहाँ पर अब यूज करने वाले हैं और इसका इंटीग्रेशन हमारे पास डायरेक्ट आ जाएगा I equal. अब यहाँ पर a क्या है? अंडर रूट फाइव है और x क्या है? T minus two है। तो ध्यान से वैल्यूज को पुट करेंगे। ये हमारे पास कौन सा फॉर्मूला बन गया? इसका फॉर्मूला बन गया। और इस फॉर्मूले में क्या है फॉर्मूला हमारे पास? वन बाई टू ए और a यहाँ पे कितना है? अंडर रूट फाइव। ठीक है, आगे बढ़ते जाएंगे। लॉग, लॉग के बाद देखो, लॉग के बाद क्या है? A plus x divide by a minus x. A हमारे पास है under root five plus x, x क्या है? T minus two divide by a minus t plus two हो जाएगा ना। ये माइनस में है तो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस टू हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? और यहाँ पर हम लोग अब क्या कर देंगे? लिमिट पुट कर देंगे जीरो से वन का। लिमिट क्या पुट कर देंगे? जीरो से वन पे। तो यहाँ पर हमारे पास जो आंसर देखने को मिलेगा वो हम इसको सॉल्व करेंगे पहले। अब ये one by two under root five ये तो बाहर आ गया, ये तो बाहर में है one by two under root five. अब अंदर में देखिए, अंदर में हमें क्या करना है, t की जगह अपर लिमिट वन पुट करनी है और t की जगह लोअर लिमिट जीरो पुट करनी है। तो चलिए पुट कर दे रहे हैं। ये हो गया लॉग, जब t की जगह वन पुट करेंगे तो ये क्या बनेगा, one minus two, one minus two. तो यहाँ पर, यहाँ पर ऊपर में क्या आएगा, under root five minus one, यही आएगा under root five minus one divide by, यहाँ पे पुट कीजिए तो ये वन हो जाएगा, ये माइनस वन प्लस टू, तो minus one plus two plus one हो जाएगा। तो यहाँ पर वैल्यू आएगी under root five plus one. ये हो गई अपर लिमिट। माइनस लगा देंगे, लोअर लिमिट पुट करेंगे। तो लोअर लिमिट क्या है हमारे पास, t की वैल्यू जीरो है, तो जीरो यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी, under root five minus two divide by, जब यहाँ जीरो पुट करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी, under root five plus two आ जाएगी। इतनी बात समझ में आई है ना। अपर लिमिट और माइनस लिमिट हमने पुट कर दिया। अब यहाँ पर लॉग की property log m minus log n हम लोग लगा देते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, one by two under root five. तो यहाँ से वैल्यू आ जाएगी log m divide by m, तो ये हो जाएगा under root five minus one divide by under root five plus one और इंटू में क्या आ जाएगा, under root five plus two divide by under root five minus two आ जाएगा। समझ में आया क्या, इतनी बात समझ में आई? तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर बन जाएगा।
ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। Log m minus log n की प्रॉपर्टी लगा देंगे तो log m divide by n हो जाएगा, तो ये डिवाइड बाई एन हो गया। ठीक है, क्या समझ में आया? तो हमने देखा कि जब हम ट्रिग्नोमेट्रिक सॉरी इंटीग्रेशन में जब हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस रहते हैं तो उनको हम किस तरह से उनके फॉर्मूले से रिलेट करते हुए एक पूरे इंटीग्रेशन को अच्छे इंटीग्रल इंटीग्रल जो कैलकुलस है, जो अच्छा क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए, जो आपका चार मार्क्स में, पाँच मार्क्स में, साथ ही साथ में आपके जेईई मेंस के एग्जाम में भी आ चुका है ये एग्जाम, ये क्वेश्चन जो है वो किस तरह से हम आराम से उसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए ठीक है, तो चलिए एक क्वेश्चन और बनाते हैं हम लोग। तो आइए चलिए हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, बोर्ड में है, साथ साथ में जेईई मेंस में भी आया हुआ है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन हमारे पास है कि लिमिट जीरो से pi by two cos square x divide by cos square x plus four sine square x. ठीक है, तो हमें इस तरह के क्वेश्चन है, इस ये वाला जो क्वेश्चन है इसको हम किस तरह से सॉल्व करेंगे इसको समझते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हम आई के इक्वल कर देते हैं और लिमिट ज़ीरो से पाई बाई टू लगा करके इस पूरी वैल्यू को हम यहाँ पर लिख देते हैं cos square x plus four sine square x into d x. ठीक है, ये भी कॉस स्क्वायर में है, ये भी कॉस स्क्वायर में है और ये हमारा साइन स्क्वायर में है। तो क्या मैं इस साइन स्क्वायर को भी कॉस स्क्वायर में चेंज कर सकता हूँ? जी हाँ, हम इसको चेंज कर सकते हैं। ज़ीरो से pi by two cos square x by two, sorry x by two नहीं है, केवल एक्स है, तो ये माफ़ी चाहूँगा, एक्स बाई केवल cos square x divide by यहाँ पर क्या है, ये भी कॉस स्क्वायर एक्स है प्लस फोर। अब इस साइन स्क्वायर एक्स को मैं कॉस स्क्वायर एक्स में चेंज करूँगा तो ये बन जाएगा वन माइनस वन माइनस में क्या, वन माइनस में कॉस, वन माइनस में कॉस स्क्वायर एक्स और इंटू डी एक्स हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ज़ीरो से पाई बाई टू ये हमारे पास है cos square x divide by ये बन गया कॉस स्क्वायर एक्स। अब यहाँ पे मैं फोर का अंदर मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ये बनेगा फोर माइनस में क्या बनेगा फोर कॉस स्क्वायर एक्स और ये बना डी एक्स बन जाएगा। ठीक है, ध्यान से देखते जाएंगे और साथ ही साथ आप भी क्वेश्चंस को सॉल्व करते चले जाएंगे। ज़ीरो से पाई बाई टू ये हो जाएगा हमारे पास cos square x divide by, जब हम यहाँ पे वैल्यू देखेंगे तो फोर तो पॉजिटिव है, माइनस में आ रहा है हमारा कॉस स्क्वायर एक्स, कितना माइनस में आ रहा है three cos square x minus में आ जा रहा है। तो इसको सॉल्व करने के बाद हमारे पास कुछ इस तरह की वैल्यू आ गई। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब ये बना cos square x divide by four minus three cos square x. अब इसके बाद कैसे सॉल्व करें, इसके बाद हम क्या लगाएं, क्या किया जाए इसके बाद बताइए, इसके बाद हम क्या करें।
अब इसके बाद अगर मैं देखो, ध्यान से देखो, अगर मैं ऊपर नीचे माइनस थ्री का मल्टीप्लाई करता हूँ, क्या कर देता हूँ, माइनस थ्री का मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ऊपर नीचे माइनस थ्री का मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, ध्यान से देखते जाइएगा। अगर मैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में माइनस थ्री का मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये हो जाएगा हमारा माइनस थ्री, और ऊपर वाला जो माइनस थ्री है उसको यहाँ पे लिख देते हैं माइनस थ्री, और यहाँ पर क्या है cos square x divide by क्या वैल्यू है four minus three cos square x और इंटू डी एक्स। हमने क्या किया, ये माइनस थ्री जो है वो ऊपर और नीचे मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हमने मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये जो माइनस थ्री था उसको यहाँ पे लिख दिए और इस माइनस थ्री को हमने यहीं पे रख दिया। ऐसा किया जा सकता है। क्यों कर रहे हैं, इसको सॉल्व करने के लिए हम कर रहे हैं इतना। अच्छा, अब ये minus three cos square x divide by four minus three cos square x हमारे पास आ गया। अब उसके बाद क्या करें, उसके बाद हम सबसे पहले कलर चेंज करें और ये माइनस वन बाई थ्री हो गया। अब देखिएगा ध्यान से, अब इसमें फिर से मैं कलाकारी करने वाला हूँ। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम जो न्यूमरेटर है इसमें फोर को ऐड करेंगे और फोर को अगर ऐड करेंगे तो फोर को माइनस भी करना पड़ेगा। तो फोर को हमने ऐड किया, माइनस थ्री कॉस स्क्वायर हमारे पास था और यहाँ पर हम फोर को भी क्या करेंगे, माइनस भी करेंगे। तो फोर को ऐड किया तो साथ ही साथ हमने क्या कर दिया, फोर को निगेटिव बना दिया, तो ये plus four minus four cancel out होके हमारे पास क्या आ जाएगा, minus three cos square x आ जाएगा। तो हमने देखो क्या है, नेचर से खिलवाड़ नहीं करने का, तो हमने नेचर से खिलवाड़ नहीं किया, हमने जो भी चीज़ प्लस में की उसको माइनस में की, जो भी चीज़ हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं वो डिनोमिनेटर साथ साथ न्यूमरेटर में भी कर रहे हैं, तो इससे हमारा जो नेचर है वो चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, समझ में आया। डिवाइड बाई, अब यहाँ पे देखिए नीचे में क्या लिखा हुआ है, फोर माइनस में थ्री कॉस स्क्वायर एक्स और ये बन गया डी एक्स। इतनी बात क्लियर हो गई। अब आगे सॉल्व करते हैं, I equals to minus three. यहाँ पे देखिए अगर मैं अब इसको क्या कर दूं, सेपरेटली अलग अलग कर दूं, तो ये जो four minus one minus cos square x divide by four minus three cos square x, ये क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा। और यहाँ पे आएगा माइनस में क्या, four divide by four minus three cos square x और इंटू डी एक्स आ जाएगा। क्या इतनी वैल्यू आएगी, क्या बताएंगे, इतनी वैल्यू आई क्या आएगी क्या हमारे पास में, बिल्कुल आएगी, ठीक है। ये four minus three cos square x divide by four minus three cos square x one one आएगा, माइनस में four divide by four minus three cos square x हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, ठीक है।
अब आगे सॉल्व करते हैं। ये जो माइनस वन बाई थ्री है, इसको तो हम अलग बाहर ही है, ये पूरे में मल्टीप्लाई होगा। अब हम क्या कर देते हैं, इसका अलग अलग सेपरेटली इंटीग्रेशन कर देते हैं। तो integration of one into d x हो जाएगा और यहाँ पर लिमिट जो है वो हम लगाना भूल गए हैं और लिमिट ज़ीरो से पाई बाई टू ही चली आ रही है। ठीक है, लिमिट हमारी ज़ीरो से पाई बाई टू ही आ रही है। माइनस में माइनस में क्या हो जाएगा, माइनस में फिर से लिमिट ज़ीरो से pi by two, not four, limit से ज़ीरो से pi by two, four divide by four minus में थ्री कॉस स्क्वायर एक्स और इंटू डी एक्स। इतनी बात समझ में आया क्या? ठीक है, जब ये सॉल्व हो गया तो ये जो फोर है इसको मैं बाहर भी कर सकता हूँ, तो इसको हम बाहर भी कर सकते हैं। ठीक है, इसको हम कहाँ लिख देते हैं, बाहर, इंटीग्रेशन के बाहर यहाँ पर लिख देते हैं। कोई दिक्कत है क्या? यहाँ पर वन कर देते हैं। ठीक है क्या, ये चीज़ समझ में आया? अब उसके बाद हम क्या करें, उसके बाद हम यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन डायरेक्ट हो जाएगा और इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा क्या? नहीं हो जाएगा, अभी भी इसमें कुछ करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसका इंटीग्रेशन हम कर देते हैं अभी के लिए। I equal ये माइनस वन बाई थ्री पूरे में बाहर है, है ना, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो x के रिस्पेक्ट में करेंगे, वन का इंटीग्रेशन तो x आ जाएगा, लिमिट हम ज़ीरो से पाई बाई टू पुट कर देंगे और ये माइनस में फोर है, बाहर में है और ज़ीरो से पाई बाई टू। अब यहाँ पे देखिए हम क्या करने वाले हैं। अब यहाँ पर हम करने वाले हैं कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हम क्या करेंगे, कॉस स्क्वायर एक्स को डिवाइड करेंगे। क्या करेंगे, न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में हम कॉस स्क्वायर एक्स को डिवाइड करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं, डिवाइड करने वाले हैं। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हम लोग कॉस स्क्वायर एक्स को डिवाइड करने वाले हैं, मतलब one minus sorry one divide by cos square x का मल्टीप्लाई करने वाले हैं। समझ में आया क्या बात? क्या बात समझ में आया कि हम न्यूमरेटर एंड किसमें, डिनोमिनेटर में क्या डिवाइड करने वाले हैं, क्या डिवाइड करने वाले हैं, कॉस स्क्वायर एक्स को। समझ में आया? तो चलिए डिवाइड करते हैं। तो डिवाइड करेंगे तो one divide by cos square x आएगा, one divide by cos square x. तो one divide by cos square x को क्या मैं सेक स्क्वायर एक्स लिख सकता हूँ? बताएंगे। One divide by cos square x होगा तो cos square one divide by cos square को स्क्वायर एक्स को हम सेक स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं। जी हाँ, लिख सकते हैं। यहाँ पे बताइए फोर डिवाइड बाई क्या आएगा, कॉस स्क्वायर एक्स आएगा, तो ये ऊपर आएगा तो क्या बन जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स बन जाएगा। माइनस में यहाँ देखिए थ्री कॉस स्क्वायर एक्स है, divide by cos square x होगा तो क्या बन जाएगा, ये केवल थ्री बन जाएगा। ये केवल थ्री बनेगा कि नहीं बनेगा? समझ में आया क्या इतना? अब आगे नेक्स्ट स्लाइड में बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड में हमारे पास क्या है, ये है सबसे पहले I minus one by three हमारा बाहर है।
उसके बाद देखिए, उसके बाद हम क्या करेंगे, upper limit minus lower limit put कर देंगे। तो पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा एक्स ज़ीरो से sorry pi by two minus zero और ये हमारी upper limit minus lower limit हो गई। अब नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, माइनस है तो माइनस लगा देते हैं, फोर है तो फोर कर देते हैं। Sec square x divide by four. अब इस नीचे वाले जो सेक स्क्वायर लिखा हुआ है इसकी जगह मैं one plus tan square x लिख सकता हूँ, क्योंकि हम जानते हैं कि सेक स्क्वायर एक्स क्या होता है, one plus tan square x हो जाता है। तो जो डिनोमिनेटर है वहां पे हम लोग सेक स्क्वायर एक्स की जगह one plus tan square x put कर देते हैं और बाकी सारी चीज़ें वैसे की वैसी रहेंगी। तो ये माइनस फोर जीरो से pi by two sec square x divide by four, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा। लिमिट हमारे पास जीरो से पाई बाई टू ही रहेगी। ऊपर वाला जो न्यूमरेटर है उसको हम वैसे का वैसे रखेंगे और ये हमारे पास फोर रहेगा। और इस सेक स्क्वायर एक्स की जगह मैं क्या पुट कर दूंगा, one plus tan square x, और ये माइनस थ्री हमारा वैसे का वैसा ही रहेगा। ठीक है, एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। ये हमने लिमिट पुट कर दी minus four sec square x divide by four, इस सेक स्क्वायर एक्स की जगह one plus tan square x और माइनस थ्री। ठीक है, इतना ठीक है। चलिए अब उसके बाद इसको और सॉल्व करते हैं। तो आई माइनस थ्री जो है ये वन बाई माइनस थ्री जो है वो सभी के साथ में मल्टीप्लाई है, इसका ध्यान रखेंगे। पाई बाई टू यहाँ पे बचा, यहाँ पे माइनस फोर बचा, यहाँ पे बचा जीरो से पाई बाई टू। ठीक है, और अब देखिए ये हमारे पास हो गया सेक स्क्वायर एक्स, इस फोर का अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फोर प्लस क्या आएगा, फोर टेन स्क्वायर एक्स और ये हो जाएगा माइनस थ्री, यही चीज़ आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। I equal minus one by three, ये हो गया हमारे पास पाई बाई टू माइनस में फोर। अब four minus three, four minus three कितना हो जाएगा, वन बन जाएगा। क्या बन जाएगा, वन। तो ज़ीरो से pi by two sec square x divide by, पहले मैं फोर टेन स्क्वायर एक्स ले लेता हूँ और ये बन जाएगा प्लस वन और ये इंटू डी एक्स बन जाएगा। ठीक है, इतनी बात, ये चीज़ समझ में आ गया। अब उसके बाद हम क्या करें, अब देखिएगा कि अगर मैं इस tan x को क्या ले लूँ, अगर मैं इस tan x को t ले लेता हूँ, अब यहाँ पर हम सब्स्टिट्यूशन मेथड लगा सकते हैं कि नहीं। अगर मैं इस tan x को t ले लेता हूँ तो देखिए tan x का डिफरेंशिएशन होगा तो क्या बनेगा, sec square x into d x बनेगा, और इस sec square x into d x की जगह हम सीधे लिख सकते हैं dt। और यहाँ पे जो बना है four tan square tan square x, इस tan square x की जगह हम क्या लिख सकते हैं, टी स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे four t square plus one बन जाएगा हमारा, क्या बन जाएगा, four t square plus one बन जाएगा, बन जाएगा। और लिमिट भी हम लोग क्या कर लेंगे, चेंज कर देंगे। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास I equal minus में वन बाई थ्री।
ये हो गया पाई बाई टू। अभी इसको ऐसे नहीं लिखते, अभी हम केवल वहाँ पे क्या करने वाले हैं, जो चीज़ लिख देते हैं। यहाँ पर इसमें ये तो हमारा कंप्लीट हो गया, इससे कोई मतलब नहीं है। अब हम इसको सॉल्व कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम पुट करेंगे, क्या पुट करेंगे, tan x को t के इक्वल पुट कर देंगे। तो जैसे ही tan x को t के इक्वल पुट करेंगे, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो tan x का डिफ्रेंशिएशन sec square x हो जाएगा, x का डिफ्रेंशिएशन dx हो जाएगा और t का डिफ्रेंशिएशन dt बन जाएगा। ये चीज़ हो गई। अब हमें लिमिट भी पुट क्या करना है, चेंज करना है, तो लिमिट हम चेंज कर देते हैं। तो लिमिट चेंज करेंगे तो देखिए बताइए, जब x की वैल्यू, जब x की वैल्यू ज़ीरो थी, जब x की वैल्यू ज़ीरो थी तो t की वैल्यू क्या थी, ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि x हमारा ज़ीरो है तो tan ज़ीरो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। उसके बाद देखिए जब x की वैल्यू क्या थी, जब x की वैल्यू हमारे पास में पाई बाई टू थी, x की वैल्यू जब पाई बाई टू थी तब उस कारण से t की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पाई बाई टू पुट करेंगे तो tan pi by two, tan pi by two क्या होता है, इनफाइनाइट होता है, tan pi by two क्या हो जाती है वैल्यू, इनफाइनाइट, ठीक है। तो हमारा जो ये चेंज होके आया वो क्या आया, I equal minus one by three तो रहने दो, पाई बाई टू भी रहने दो और ये माइनस फोर भी रहने दो। अब हमारे पास क्या आया, ये जो sec square x d x है, sec square x d x की जगह हम लोग डी टी पुट कर देंगे और इस tan x की जगह हम लोग क्या पुट कर देंगे, टी पुट कर देंगे, ठीक है। तो ये और लिमिट हमारे पास आ गई ज़ीरो से इनफाइनाइट, ज़ीरो से इनफाइनाइट, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा, sec square x, sec square x d x की जगह हम लोग डी टी पुट कर देंगे, डिवाइड बाई यहाँ पे क्या आएगी value, four t square plus one आ जाएगी। क्या बन जाएगी, four t square plus one बन जाएगी। क्लियर हो गई बात, समझ में आया, ठीक है, ठीक है। अब उसके बाद देखिए क्या करेंगे, उसके बाद ये आई है, इस माइनस वन बाई थ्री को अब अंदर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो माइनस वन बाई, तो ये क्या आ जाएगा, जब हम इस माइनस वन बाई थ्री को अंदर में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा माइनस पाई बाई सिक्स आ जाएगा, आ जाएगा, और ये माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, बनेगा फोर बाई थ्री, क्या बनेगा, फोर बाई थ्री, ठीक है। और ये हो गया ज़ीरो से infinite d t divide by one plus four t square. इतनी बात क्लियर हो गई। अब आगे बढ़िए, आगे देखें माइनस पाई बाई सिक्स हो गया प्लस फोर बाई थ्री हो गया। अब इसको ध्यान से देखिए, ये जो हमारे पास में क्या आया है, one plus four t square, one plus four t square. अच्छा, क्या मैं इसको कुछ इस तरह से आपको अच्छे से समझ में आए इसकी वजह से क्या मैं वन का स्क्वायर और plus two t whole square ऐसा लिख सकता हूँ? क्या मैं one square plus four t square को टू टी स्क्वायर लिख सकता हूँ? लिख सकते हैं। तो क्या आपने ऐसा कुछ फॉर्मूला अभी अभी या फिर कभी देखा होगा कि Integration of one divide by a square plus x square. One divide by a square plus x square, इसका इंटीग्रेशन हम जानते हैं वन बाई ए होता है और क्या होता है, टेन इनवर्स एक्स होता है। क्या होता है, one by a tan inverse x होता है। तो इसी फॉर्मूले को हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं। तो चलिए I equal minus में पाई बाई सिक्स हो गया प्लस ये फोर बाई थ्री हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ए क्या है यहाँ पर, वन है, और x यहाँ पे क्या है, टू टी है। x यहाँ पे क्या है, टू टी है, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा वन बाई ए, तो वन बाई ए का मतलब वन बाई वन मतलब वन हो गया, और ये हो गया हमारे पास टेन इनवर्स एक्स, एक्स क्या है, टू टी है, एक्स यहाँ पे टू टी है। तो ये जो टू टी का टू है वो यहाँ पर क्या आएगा, मल्टी किसमें आएगा, डिवीजन में आएगा। भाई ये क्या आएगा, डिवीजन में आएगा कि नहीं आएगा, ये वन बाई टू यहाँ पर डिवीजन में आ जाएगा। इस बात का आप ख्याल रखेंगे, नहीं तो आपका जो क्वेश्चन है वो आंसर आने में दिक्कत हो सकती है, आंसर गलत आ सकता है। क्या ए तो हमारा वन है, ए तो क्या है वन है, तो यहाँ वन बाई वन तो वन लिख सकते हैं, तो वन लिख लिए। टेन इनवर्स यहाँ पर एक्स क्या है, टू टी है, ठीक है। तो जब यहाँ पे टू एक्स पुट करेंगे, यहाँ पे टू टी पुट करेंगे, तो ये जो टू टी का जो बाजू वाला मतलब कॉफिशिएंट टू है वो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा, और यही हमारा जो हो जाएगा इंटीग्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करते हैं और आंसर बनाते हैं, ठीक है। तो क्या आया, I equal में माइनस में पाई बाई सिक्स, माइनस में पाई बाई सिक्स। आगे बढ़ते हैं, प्लस का कितना हो गया ये फोर डिवाइड बाई सिक्स हो गया, थ्री इंटू टू कितना हो गया, सिक्स हो गया, तो प्लस में फोर डिवाइड बाई सिक्स हो गया। उसके बाद आगे देखते हैं टेन इनवर्स टू टी। अब पहले हम अपर लिमिट पुट करते हैं, उसके बाद लोअर लिमिट। अपर लिमिट हमारे पास क्या है, इन्फानाइट। इन्फाइनाइट की जब वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे तो टू इंटू इन्फाइनाइट मतलब इन्फाइनाइट में अगर टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू क्या रहेगी, इन्फाइनाइट रहेगी। तो टेन इनवर्स इन्फाइनाइट, अब टेन इनवर्स इन्फाइनाइट की वैल्यू क्या होती है, टेन इनवर्स इन्फाइनाइट की वैल्यू क्या होती है भाई, पाई बाई टू होती है ना। टेन पाई बाई टू की वैल्यू इन्फाइनाइट, तो टेन इनवर्स इन्फाइनाइट की वैल्यू पाई बाई टू, ठीक है। आगे देखो, आगे क्या है, upper limit. Upper limit put कर दिए, माइनस लगा देंगे, लोअर लिमिट। लोअर लिमिट हमारे पास कितनी है, जीरो है, तो टू टी मतलब टू जीरो मतलब जीरो, तो टेन इनवर्स जीरो की वैल्यू क्या, जीरो। टेन इनवर्स जीरो की वैल्यू जीरो हो गई। तो यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेते हैं। I equals to minus में पाई बाई सिक्स आ गया, और ये कितना आया, ये हो गया हमारा फोर पाई बाई कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। इसको कैंसिल कर दो तो ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा सिक्स, है ना। ऐसे यहाँ से भी कर कैंसिल कर सकते थे। तो आई की वैल्यू माइनस में पाई बाई सिक्स आ गई और प्लस का कितना आया, टू पाई बाई सिक्स आ गया। इसको सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा six LCM minus pi plus two pi मतलब pi by six, pi by six ये हमारा क्या है, आंसर है, ठीक है।
तो उसको सॉल्व करने के बाद हमने क्या देखा, हमारा आंसर जो आ रहा है वो पाई बाई सिक्स आ रहा है। समझ में आया? तो इस तरह से हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं। आगे आने वाले videos में आप लोग बहुत और अच्छे अच्छे क्वेश्चन को देखने को मिलेगा और उनको सॉल्व करने की सॉल्व करेंगे, ठीक है। उसको समझ में आया? तो चलिए आज इस ये वाले वीडियो को हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं। दूसरे वीडियो में नेक्स्ट मिलेंगे, अगले दिन मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।